नमस्कार दोस्तों तो जिस किसी को भी ये अंदर की बात जाननी है कि रिन्यूएबल बिजनेस में कैसा किया है इस क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में, वो इस वीडियो को देखिएगा, बाकी लोग स्किप कर सकते हैं क्योंकि नॉर्मल सीधी सीधी बातें तो कोई भी बता देगा। बेसिक्स पे जाता हूं बिल्कुल। रूफटॉप सोलर ग्रुप कैप्टिव, उसमें रेवेन्यू नौ सौ बावन करोड़ का, जो पिछले क्वार्टर में मात्र मात्र आप मान के चलिए 770 से 780 करोड़ था। और पिछले साल अगर बात की जाए वहां तो बहुत ही कम अगर माने तो 530 करोड़ के अराउंड अराउंड। तो वहां से अगर आप ग्रोथ देखेंगे तो 70 से 80 परसेंट की ग्रोथ है बिजनेस बिजनेस के अंदर। सिर्फ रूफटॉप सोलर की बात कर रहा हूं मैं आपको, और चीजें अभी आपसे डिस्कस करते हैं। सीधा चलते हैं रिन्यूएबल से सीधा ईवी चार्जिंग स्टेशन पे। ऑयल इंडिया से 500 प्लस ईवी चार्जिंग स्टेशन का इनको कॉन्ट्रैक्ट मिला है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कानपुर से कॉन्ट्रैक्ट मिला है। आपका बात करें आसाम गवर्नमेंट के साथ इन्होंने साइन किया है। और ये इकलौती बात नहीं है, इनके ईपीसी ऑर्डर, सोलर के यूटिलिटी के ईपीसी ऑर्डर्स अगर टोटल कैलकुलेशन की जाए टाटा पावर ग्रुप के खुद के कितने हैं, एसजेवीएन से इन्हें कॉन्ट्रैक्ट मिला, एनटीपीसी से, एनएलसी से, जितने आप रिन्यूएबल के प्लेयर जानते हैं सबसे कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं इनको, ठीक है। करीबन सोलह हजार करोड़ के वो कॉन्ट्रैक्ट हैं इनके पास, कम नहीं है, सोलह हजार करोड़ कम अमाउंट नहीं होता। पिछले अगर बात की जाए ऑर्डर बुक की तो ऑर्डर बुक अभी वहीं स्टैंड करती है, बल्कि पंद्रह करोड़ ज्यादा है, और वो एग्जीक्यूशन के बाद की बात कर रहा हूं मैं। पिछले क्वार्टर में जो एग्जीक्यूशन हुआ है उसके बाद भी इनके पास पंद्रह हजार आठ सौ पिचासी करोड़ है, जो पिछले क्वार्टर में पंद्रह हजार सात सौ करोड़ के अराउंड था। अब देखिए highest ever utility solar wins है इनके पास इस क्वार्टर के अंदर, जो जिसमें कंसिस्ट करता है एसजेवीएन का प्रोजेक्ट, आपका सोलर पीवी का मॉड्यूल का एनटीपीसी से प्रोजेक्ट दो हजार आठ सौ चौरानवे करोड़ का। अब आ जाते हैं फिर से ईवी चार्जिंग स्टेशन पे, 412 ईवी चार्जिंग स्टेशन पब्लिक लगाए हैं इन्होंने इस क्वार्टर के अंदर। अगर बात की जाए 37 न्यू सिटीज ऐड की हैं। होम चार्जर्स की बात करें तो 11,000 होम चार्जर्स लगाए, करीबन 16%। और बसेस की बात की जाए दो सौ छब्बीस नए लगाए हैं, 50% इंक्रीमेंट है यहाँ पे सीधा सीधा। तो ये लगातार रजिस्टर्ड यूजर्स इनके 2 लाख से ऊपर पहुंच चुके हैं। तो बहुत धमाके कर रही है कंपनी। एक कमी रह गई थी, क्यों ये प्रॉफिट और नहीं बढ़ा, क्योंकि इनकी गीगावाट जो फैक्ट्री है 4.3 गीगावाट वाली सेल फैक्ट्री, वो अभी शुरू नहीं हो पाई, जिसे दिसंबर में शुरू होना था, वो फोर्थ क्वार्टर में शुरू होगी। ऑब्वियसली अगले 3 महीने में शुरू हो जाएगी, दो एक से डेढ़ महीने में शुरू हो जाएगी, और उससे अगले में फर्स्ट रोल आउट हो जाएगा। तो 6 महीने तो देखिए आपको इसके लिए तो वेट करना होगा। देखिए कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन है ही नहीं, समझना होगा आपको बिजनेस कितना अच्छा है। देखिए ये तो कोई भी बता सकता था। प्रॉफिट पिछले क्वार्टर के मुकाबले पिछले साल के सेम क्वार्टर 24 करोड़ बढ़ा है, एक हजार छिहत्तर। आपका रेवेन्यू बढ़ा है करीबन 500 करोड़, चौदह हजार छह सौ इक्यावन करोड़ आया, चौदह हजार एक सौ उनतीस करोड़ के मुकाबले। मार्जिन सोलह पॉइंट पांच के सोलह पॉइंट पांच रहे हैं। तो quarter year on year results काफी अच्छे हैं, एक्सपेक्टेशन से अच्छे हैं, ये याद कर रखिएगा। अब ये गिर भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है, मार्केट वैसे भी वॉलेटाइल है, बट मुझे लगता है जो एक साल रखेगा वो पैसा छापेगा दोस्तों।